Litti chokha वैसे तो Bihar का मशहूर है, लेकिन आज हम आपको दिखाने वाले हैं Raipur Chattisgarh का एक ऐसा ZABARDAZABARDAST litti chokha जिसके सामने Bihar का Litti chokha भी फेल है। और ना केवल इसका स्वाद बेहतरीन होता है बल्कि इसको बनाने का तरीका इतना नेक्स्ट लेवल है कि 5 घंटे का प्रोसेस 5 मिनट में निपटा दिया जाता है। तो चलिए दिखाते हैं आपको कैसे बनाया जाता है ये ZABARDAZABARDAST litti chokha. सबसे पहले देखिए देसी घी डाला जा रहा है तवे पर। घी को गर्म किया जाएगा और देखिए अब बैंगन लाए गए हैं और बैंगन को काटा जा रहा है। काटने के बाद उन्हें घी में फ्राई किया जाएगा। Bihar में बैंगन को बिना काटे ही पका दिया जाता है, तो उसके अंदर अगर कीड़े भी हों वो भी साथ में पक जाते हैं। लेकिन यहां पर आप देखिए हर एक बैंगन को काट के देखा जा रहा है, जिसके अंदर कीड़े हैं वो बैंगन को अलग निकाल दिया जाएगा और जो साफ बैंगन है केवल अपना साफ बैंगन यहाँ पे घी में फ्राई किया जाएगा पहले। और ये बैंगन को घी में फ्राई करने का तरीका भी ये आपको केवल यही मिलेगा, अदरवाइज पूरे इंडिया में जहां भी Litti chokha बनता है बैंगन को ऐसे ही भुना जाता है, कहीं पे घी में फ्राई नहीं किया जाता है। और अभी 1 मिनट भी नहीं हुई है लेकिन बैंगन अपने नीचे से देखिए पक गए हैं, तो इन्हें पलटा जा रहा है कि दूसरी तरफ से बैंगन अच्छे से पक जाएं। और केवल बैंगन को यहाँ पे घी में फ्राई नहीं किया जाएगा, देखिए टमाटर भी डाल दिए गए हैं और हरी मिर्च भी। तो सब कुछ यहाँ पे घी में फ्राई करने के बाद चोखा तैयार किया जाएगा। आप देखिए जो बैंगन पकते जा रहे हैं उन्हें घी से बाहर निकाला जा रहा है, जहां से उन्हें भगोने में इकट्ठा कर लिया जाएगा। तो जितना भी बैंगन, टमाटर और हरी मिर्च अपनी घी में फ्राई की गई थी वो सारी बाहर निकाल के भगोने में ले ली जाएगी और अब इसमें मसाले डाले जाएंगे। सबसे पहले डाला है चाट मसाला, उसके बाद डाला है काला नमक। काला नमक डालने के बाद अपना घर का बना हुआ गरम मसाला डाला है, फिर लाल मिर्च डाली है। उसके बाद देखिए नींबू निचोड़ा जा रहा है और अब इसमें डाला जाएगा सरसों का कच्चा तेल। जो चोखे का असली स्वाद आता है वो कच्चे सरसों के तेल से आता है, तो ढेर सारा सरसों का कच्चा तेल डाल दिया गया है इसमें। और अब ये सारी चीजें देखिए अच्छे से मिलाई जाएंगी। तो भैया बहुत जोर जोर से चमचा चलाते रहेंगे इसमें और कोई 1 से 2 मिनट तक इसी तरीके से लगातार चमचा चलाने से ये चोखा अपना मिलके सारा तैयार हो जाएगा। चोखा तैयार हो गया। अब देखिए Litti बनाई जा रही है। Litti बनाने के लिए देखिए आटे की लोई लेकर उसके अंदर सत्तू फिल किया गया है, उसे चपटी शेप देकर डाल दिया गया है कोयले के ऊपर सेकने के लिए। और आप Litti डालने का तरीका देखिए भैया का, कोई 2 से 3 मिनट Litti यहाँ पे सेकी जाएगी कोयले के ऊपर। उसके बाद Litti को यहां से डाल दिया जाएगा घी के अंदर। लगभग 2 मिनट ये Litti घी में पड़ी रही है, घी बिल्कुल पी लिया है इन लिट्टियों ने। और अब देखिए इन्हें बाहर निकाला जा रहा है। आप घी टपकते हुए देखिए Litti पर से, मतलब देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है। अब ये Litti ली गई है प्लेट में। उसके बाद लिया गया है देखिए आलू का चोखा। आलू का चोखा लेने के बाद जो बैंगन का चोखा हमने आपको तैयार होते हुए दिखाया था वो लिया गया है। उसके बाद ली गई है टमाटर की चटनी। टमाटर की चटनी के बाद हरी चटनी ली गई है और उसके ऊपर से प्याज डालकर ये प्लेट अपनी तैयार हो गई है।
स्वाद गाइस वाकई जबरदस्त आ रहा है। मतलब मैं Bihar रहकर आया हूँ एक महीना, और जो Bihar में मैंने सबसे टेस्टी Litti chokha खाया होगा उससे भी कहीं ज्यादा टेस्टी है ये। और 3-4 चीजें यहाँ पे और भी अच्छी हैं। पहली बात, Bihar में आप जहाँ भी Litti chokha खाएंगे आपको बैंगन को बिना काटे ऐसे ही बना देते हैं, तो अंदर कीड़ा होगा वो भी खाया जाता है। यहाँ पे बैंगन को काट के बनाते हैं। दूसरा, उसे देसी घी में तलने के बाद बनाते हैं, तो देसी घी का स्वाद आता है। ऊपर से अपने सरसों का तेल डाला गया है तो उसका स्वाद भी आ रहा है। और Litti तो आप देखिए अभी तक घी टपक रहा है इनमें से।
तो Litti बहुत बढ़िया, चोखा बहुत बढ़िया और प्लेट का प्राइस है 70 रुपये। तो अगर आप रायपुर आ रहे हैं यहाँ पे Litti chokha जरूर ट्राई कीजिएगा। मरीन ड्राइव के बिल्कुल सामने इनकी शॉप है। मुझे इनका Litti chokha खा के मजा आ गया। अगर आपको ये वीडियो देखकर मजा आया हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो कीजिए, क्योंकि मैं आपको दिखाऊंगा पूरे इंडिया का सबसे अच्छा vegetarian food. And no matter where you are, I will find you and I will make you hungry.